सो हेलो गाइस, आज मैं आपके बहुत ही सारे पैसे बचाने वाला हूं। वो कैसे दोस्तों, बस आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। सो गाइस, पहले आप क्या करते थे, मार्केट से एक BMS Module लेके आते थे, ढाई सौ से तीन सौ रुपए का वो आपको मिलता था। वही चीज मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट बनाकर दिखाऊंगा आज की इस वीडियो में। सो गाइस, ये जो आप मेरे हाथ में मॉड्यूल देख रहे हैं, ये Laptop Battery में से निकलता है। जी हाँ दोस्तों, ये भी एक BMS Module ही होता है। तो ये मॉड्यूल आपको कहाँ मिलेगा, सिंपली आपको लैपटॉप रिपेयरिंग की शॉप पर जाना है, उनसे एक पुरानी बैटरी मांगनी है। वो बैटरी आपको पचास से साठ रुपए की मिलेगी। और दोस्तों उस बैटरी के अंदर छह लिथियम बैटरीज आपको मिलेंगी, लेकिन उसमें से दो खराब निकलेंगी, जो कि अगर आप ऑनलाइन परचेस करते हैं तो पचास रुपए की एक लिथियम बैटरी पड़ती है। और उसी में से ही ये BMS Module भी निकलेगा, जो कि आपको बिल्कुल फ्री बराबर पड़ेगा। सो गाइस, अगर आप BMS Module को ऑनलाइन परचेस करते हैं तो ढाई सौ से तीन सौ रुपए का पड़ता है, जो कि काफी ज्यादा महंगा है। इसी को ही हम फ्री में बना सकते हैं आज की इस वीडियो को कंप्लीट देखकर। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों, बिना टाइम गवाए।
Adi Lab Experiment.
दोस्तों मेरे पास इस टाइप के चार मॉड्यूल्स हैं, दो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। तो दोस्तों सभी मॉड्यूल्स पर आपको इस टाइप के प्रिंट्स देखने को मिल जाएंगे, इस टाइप के कनेक्टर्स देखने को मिल जाएंगे। सो गाइस आप देख सकते हैं इस पर सभी तरह की आईसी यहाँ पर लगी हुई हैं, जैसे कि BMS Module पर भी लगी होती हैं। सो गाइस यहाँ पर आपको कुछ प्रिंट्स दिख रहे होंगे, प्लस वन प्लस माइनस, इनका क्या मतलब होता है मैं आपको बताता हूँ। तो टॉप पर जो पी प्लस पी प्लस लिखा हुआ है दोस्तों, हमारे इनपुट पॉजिटिव इनपुट टर्मिनल्स हैं, जहाँ पर हमें अपने चार्जिंग जैक के वायर्स लगाने हैं। दोस्तों नीचे जो पी माइनस पी माइनस लिखा हुआ हमारे नेगेटिव प्रिंट्स हैं। इन दोनों ही प्रिंट्स के साथ हम अपने चार्जिंग जैक का कनेक्शन करना है। तो चलिए जल्दी से इस जैक को हम हटा देते हैं इस जगह से। गाइस ये जैक हमारे किसी काम का नहीं था, इसलिए हम इसे BMS Module से हटा देते हैं। इसके नीचे जो प्रिंट्स हैं जिन पर लिखा है पी प्लस पी माइनस, उन पर हमें कनेक्शन करने हैं। तो यहाँ पर हमने एक ट्वेल्व वोल्ट का फीमेल जैक ले लिया है, जो कि आपको पांच रुपए का इजिली लोकल मार्केट में मिल जाता है। तो दोस्तों इस जैक का ये जो लेग है पीछे वाला, ये हमारा हमेशा पॉजिटिव लेग होता है, ध्यान रखना। और आगे वाला जो ये लेग है दोस्तों, ये हमारा नेगेटिव होगा। तो I hope आप समझ गए होंगे, ब्लैक वायर आगे वाले लेग पर लगाना है और रेड वायर पीछे वाले लेग पर लगाना है। सो गाइस जल्दी से हम इस फीमेल जैक के साथ दो वायर कनेक्ट कर देते हैं, उसके बाद हम इसे BMS Module के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब मैं इस जैक को BMS Module के ऊपर यहाँ पर कहीं पर ही पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर आप सुपर ग्लू का भी यूज कर सकते हैं, या फिर आपके पास टेप है तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। तो अभी मैंने इस जैक को टेप से फिक्स कर दिया है और अब मैं आपको इसके कनेक्शन बताता हूँ। जो हमारा पी प्लस था उस पर रेड वायर लगाना है और जो पी माइनस था उस पर हमें ब्लैक वायर लगा देना है मॉड्यूल के। तो दोस्तों काफी ज्यादा सिंपल कनेक्शन है, I hope आपके समझ आ गए होंगे। काफी ज्यादा सिंपल है, आप कर सकते हैं। अभी दोस्तों मैं आपको आउटपुट भी बताऊंगा कहां से आपको इस मॉड्यूल से आउटपुट मिलेगा। इससे पहले दोस्तों हम हीट सिंक ले लेते हैं और इसके वायर को अच्छी तरीके से यहाँ पर फिक्स कर देते हैं, ताकि कोई भी भड़म भड़म ना हो हमारे सर्किट में। तो यहाँ पर हमने अच्छी तरीके से इसको पैक कर दिया, देख सकते हैं आप दोस्तों काफी अच्छा लग रहा है। अभी मैं आपको बताता हूँ दोस्तों आपको इसमें आउटपुट कहाँ से मिलेगा। ये जो आप प्रिंट देख रहे हैं दोस्तों, ये चार प्रिंट जो आप देख रहे होंगे, इस पर से आपको आउटपुट मिलेगा। तो इस BMS की टेस्टिंग के लिए हमें एक 12 वोल्ट का चार्जर चाहिए होगा या फिर एक पावर सप्लाई चाहिए होगी। तो यहाँ पर हम एक 12 वोल्ट का चार्जर ले लेते हैं। दोस्तों ये 12 वोल्ट का तो नहीं है, 10 वोल्ट का है, बट ये पावर सप्लाई जो है ये 19 वोल्ट की है। तो अच्छा रहेगा कि हम 10 वोल्ट का ही अडेप्टर यूज कर लें। और अगर आपके पास लैपटॉप का चार्जर है तो उसको आप इजिली यूज कर सकते हैं। तो अभी फटाफट से हम अपने BMS मॉड्यूल के चार्जर को इलेक्ट्रिसिटी के साथ कनेक्ट करते हैं और इसकी टेस्टिंग करके देखते हैं। तो इसको टेस्ट करने के लिए हमें एक मल्टीमीटर की भी जरूरत पड़ेगी। सो गाइस इसको 20 डीसी वोल्टेज पर आप सेट कर लीजिए। तो ये दोनों प्रोब्स हमारे मल्टीमीटर की है, जिस पर टेप लगी हुई है वो दोस्तों हमारे नेगेटिव वाली टर्मिनल है। और इस BMS मॉड्यूल के अंदर एक चीज उल्टी है दोस्तों, प्लस वाला माइनस है और माइनस वाला प्लस है। मतलब कि अगर आपको इस BMS मॉड्यूल की रीडिंग लेनी है तो आपको उल्टे प्रॉप्स कनेक्ट करने पड़ेंगे जब ये सीधे वोल्टेज दिखाएगा। जैसे कि दोस्तों हमने यहाँ पर जैक का पॉजिटिव वायर कनेक्ट किया था, बट यहाँ पर हमने मल्टीमीटर का नेगेटिव प्रोब लगाया है, तब जाके ये रीडिंग शो कर रहा है। अदरवाइज ये रीडिंग भी शो नहीं करेगा अगर आप सीधे प्रोब्स को कनेक्ट करते हैं। और इसीलिए इस मल्टीमीटर पर माइनस का निशान शो हो रहा है। तो अभी आप लोग समझ चुके होंगे दोस्तों, है सब कुछ सही, लेकिन उल्टी तरीके से हमें टेस्टिंग करनी पड़ेगी। तो हमारे 10 वोल्ट के एडेप्टर होने की वजह से दोस्तों हमें वोल्टेज पहले प्रिंट पर कम मिल रहे हैं। 3.6 वोल्टेज के करीब हमें यहाँ पर वोल्टेज मिले, होने चाहिए यहाँ पर साढ़े तीन वोल्ट के करीब। चलिए अब दूसरे प्रिंट पर देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर साढ़े छह के करीब यहाँ पर हमें वोल्टेज मिले और होने कितने चाहिए, होने चाहिए सात वोल्ट। बट ये दिक्कत दोस्तों सिर्फ और सिर्फ एडेप्टर की वजह से हो रही है। अगर एडेप्टर 12 वोल्ट का हो एक्यूरेट तो दोस्तों ये काफी अच्छी तरीके से BMS मॉड्यूल जो है वो वर्क करेगा, इस चीज से बेफिक्र हो जाइए। अब तीसरे प्रिंट की हम रीडिंग देखते हैं। तो यहाँ जैसे कि मैंने आपको बताया था दोस्तों हमारा 10 वोल्ट का ही अडेप्टर है, तो यहाँ पर हमें साढ़े दस वोल्ट के करीब यहाँ पर वोल्टेज मिल रहे हैं, सिर्फ डेढ़ वोल्ट ही कम है 12 वोल्ट में। तो दोस्तों तीन प्रिंट्स की तो रीडिंग देख ली, अब जो लास्ट वाला बचा हुआ प्रिंट है दोस्तों हमारा नेगेटिव प्रिंट है, ध्यान रखना दोस्तों। लास्ट वाला जो प्रिंट है ये वाला दोस्तों, ये हमारा नेगेटिव प्रिंट है इस BMS का। ये 12 वोल्ट पॉजिटिव प्रिंट है जहां से आपको 12 वोल्ट आउटपुट मिलेगा। और उसके नीचे दूसरा वाला जो प्रिंट है वो 7 वोल्ट वाला प्रिंट है और सबसे लास्ट वाला जो है वो 3.7 वोल्टेज वाला प्रिंट है। और ये फर्स्ट वाला हमारा नेगेटिव प्रिंट है, ये चीज ध्यान रखना बस। सो अभी गाइस मैंने इस बनाए हुए BMS मॉड्यूल को आपको पूरी तरीके से टेस्टिंग भी करके दिखा दी है और आपको श्योरिटी भी दिला दी है। थोड़ी बहुत कंफ्यूजन होंगी जो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा, जैसे कि मैं इससे 12 वोल्ट बैटरी आपको बनाकर दिखाऊंगा अपनी आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, और पक्का बढ़िया से वर्क करेगी क्योंकि ये वर्केबल है दोस्तों, काफी अच्छी तरीके से वर्क करती है। तो इस टाइप के मेरे पास चार मॉड्यूल्स है। अभी मैं चार बैटरीज बाजार से लेकर आया था तो मेरे पास चार मॉड्यूल्स है। इस टाइप से आप भी अपने घर पर बना सकते हैं इजिली और पैसा वेस्ट होने से बचा सकते हैं। तो आज मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आई हो, क्योंकि दोस्तों इससे आपके काफी सारे पैसे बचे हैं। तो यार लाइक कर दिए और शेयर कर दिए अपने फ्रेंड सर्कल में, और सब्सक्राइब कर लीजिए इस वाले चैनल को, क्योंकि दोस्तों मैं इस टाइप की हर दो दिन में वीडियोस लाता रहता हूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें।